जय हिंद साथियों, मेरा नाम है अरुण कुमार और आप देखना शुरू कर कर चुके हैं टी टू क्लासेस। आज की वीडियो में हम बात करेंगे Indian classical dance के बारे में, साथ ही वीडियो में हम Indian folk dance के बारे में भी बात करेंगे, डिटेल से जानेंगे। सभी एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से ये वीडियो बनाई गई है। स्टूडेंट को काफ़ी परेशान करते हैं, फोक डांस याद नहीं होते, फिर उनके कुछ स्पेशल फीचर्स होते हैं फोक डांस में, वो भी याद नहीं होते, तो वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में कवर करेंगे। मेरा नाम है अरुण कुमार और आप देखना शुरू कर चुके हैं टी टू क्लासेस। वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम जानते हैं कि Indian classical dance की कितनी फॉर्म होती हैं और उससे पहले भी हम जानते हैं कि ये जो टर्म है डांस, डांस का टर्म आया कहाँ से। तो सबसे पहले जो डांस टर्म है, डांस टर्म का मेंशन जो हमें मिलता है, सबसे पहला मेंशन मिलता है नाट्य शास्त्र के अंदर। नाट्य शास्त्र, और नाट्य शास्त्र क्या है? नाट्य शास्त्र भरत मुनि का एक फेमस वर्क है। किनका? भरत मुनि का। याद रखिएगा, भरत मुनि नाट्य शास्त्र, भरत मुनि का फेमस वर्क है नाट्य शास्त्र, जो 200 बीसी से लेके सेकेंड सेंचुरी एडी के बीच में कंप्लीट किया गया था। क्या चीज़? नाट्य शास्त्र। ये बात आप याद रखेंगे। तो सबसे पहले डांस या नृत्य का टर्म हमें यहीं देखने को मिलता है। Indian classical dance की कितनी फॉर्म होती हैं ये हम समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, classical dance, basically classical dance हम किसे कहेंगे ये जानना जरूरी है। हालांकि इसकी कोई परिभाषा नहीं है, फिर भी हम क्लासिकल डांस किसे कहेंगे? विच कन्वेस ए स्टोरी और थीम। ऐसा डांस जिसके डांस के साथ साथ वो कन्वे करता है एक स्टोरी को, और वो स्टोरी भी किसी थीम, थीम से रिलेटेड होती है, और वो थीम का रूट कहाँ पे पाई जाती है? तो वो थीम की रूट पाई जाती है रिलीजियस हिंदू म्यूजिकल, यानी कि भारत, भारत के जो हिंदू धर्म है उनका जो है उस धर्म, धार्मिक जो कथाएं हैं उन धार्मिक कथाओं को म्यूजिकल के रूप में, म्यूजिक के रूप में अगर हम पिरो दें, कन्वे कर दें, तो इसे ही हम, हम कहेंगे Indian classical dance. Classical dance हालांकि इसकी कोई परिभाषा नहीं है, फिर भी मैंने आपको समझाने की कोशिश करी है क्लासिकल डांस होता क्या है। एक स्टोरी होती है और रिलेटेड किससे होती है? रिलीजियस हिंदू म्यूजिक से रिलेटेड होती है। कितने क्लासिकल डांस है भारत में? सीधा सीधा अगर आप एसएससी, बैंक या फिर आप कोई छोटा एग्जाम ग्रुप बी का या ग्रुप सी का एग्जाम दे रहे हैं तो सीधा सीधा मैच में फॉलोइंग आता है। भारतनाट्यम कहाँ का है? तो भारतनाट्यम तमिलनाडु का क्लासिकल डांस है। कुचिपुड़ी कहाँ का डांस है? तो कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का क्लासिकल डांस है। कथकली, कथकली केरला का डांस है। मोहिनी अट्टम, मोहिनी अट्टम भी केरला का डांस है। केरला के दो, दो डांस आपको याद रखने हैं, कथकली और मोहिनी अट्टम। उड़ीसी जैसे नाम से पता चल रहा है, उड़ीसी उड़ीसा का डांस है। उसके बाद है मणिपुरी, मणिपुरी देखिए मणिपुर का डांस है, नाम से पता चल रहा है। इंपॉर्टेंट है कथक, कथक जिसके लिए उत्तर प्रदेश का लखनऊ घराना और राजस्थान का जयपुर घराना भी फेमस है, लेकिन इसका जो जन्म होता है वो यूपी से ही होता है, इसलिए कथक को हम यूपी के साथ मैच करेंगे। कहीं कहीं पे आपको कथक के साथ जो है नॉर्थ इंडिया भी लिखा मिलेगा, नॉर्थ इंडिया, तो ये भी आप याद रखेंगे कि कथक जो है वो नॉर्थ इंडियन डांस है, नॉर्थ इंडिया, ये भी कभी-कभी एग्जाम में पूछा जाता है। उसके बाद सतरैया, आजकल एग्जाम में बहुत पूछा जाने लगा है सतरैया। सतरैया जो है वो आसाम का डांस है, सतरैया जो है वो आसाम का डांस है। तो ये जो आठ मैंने आपको बताए, कौन-कौन से मैंने आपको आठ बताए?
भरतनाट्यम तमिलनाडु, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, कथकली केरला, मोहिनीअट्टम केरला, उड़ीसी उड़ीसा का dance classical dance, Manipuri Manipur, Kathak Uttar Pradesh, Sattriya Assam. ये जो आठ डांस की फॉर्म है, क्लासिकल डांस की फॉर्म, इनको क्लासिकल डांस कहा गया किसके द्वारा? संगीत नाट्य अकेडमी के द्वारा। संगीत नाट्य अकेडमी जो है, तो संगीत नाट्य अकादमी है वो इन आठ को क्लासिकल डांस मानती है। लेकिन जो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर है, भारत सरकार की जो सांस्कृतिक मंत्रालय है, उसका मानना है कि जो उसने एक और ऐड किया है छाऊ, छाऊ डांस को भी क्लासिकल dance form में ऐड कर दिया गया है। और छाऊ कहाँ पे है, कहाँ का डांस है? तो छाऊ जो है वो वेस्ट बंगाल और झारखंड का डांस है। वेस्ट बंगाल और झारखंड का डांस है। कुछ उड़ीसा के कुछ हिस्सों में भी ये डांस फॉर्म है छाऊ। तो आपको ये नौ याद रखने हैं। आठ को क्लासिकल डांस किसने कहा है? संगीत नाट्य अकेडमी ने। और छाऊ जो छठा डांस है छाऊ, इसको किसने कहा है? मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने, जो कि वेस्ट बंगाल, झारखंड और उड़ीसा के कुछ हिस्सों में भी डांस फॉर्म ये है। तो चलिए अब इन डांस फॉर्म के बारे में हम एक एक करके जानेंगे। सबसे पहले बात करेंगे हम भरतनाट्यम के बारे में। देखिए ये महिला जो है इस पिक्चर में, फोटो में भरतनाट्यम को प्रस्तुत कर रही हैं। भरतनाट्यम, भरतनाट्यम दो शब्दों से मिलकर बना है, भरत प्लस नाट्यम, भरत प्लस नाट्यम। देखिए भरत प्लस नाट्यम दो शब्दों से मिलकर बना है। इसका मतलब क्या होता है? भरत का मतलब होता है भरत मुनि, ये वही भरत मुनि हैं जिनकी हमने फेमस बुक देखी थी नाट्यशास्त्र भी वीडियो के शुरू में। और नाट्यम का मतलब होता है डांस, तमिल भाषा में नाट्यम शब्द का मतलब होता है डांस। तो भरत मुनि का डांस फॉर्म को हम भरतनाट्यम कह रहे हैं। भरतनाट्यम कहाँ पे है? तमिलनाडु में, ये तो मैं आपको बता ही चुका हूँ तमिलनाडु में। ठीक है, थोड़ी थोड़ी सी डिटेल जानेंगे, ज़्यादा डिटेल नहीं जानेंगे। भरतनाट्यम को द फायर डांस के नाम से भी जाना जाता है। भरतनाट्यम को द फायर डांस के नाम से भी जाना जाता है, ये बात आपको बिल्कुल याद रखनी है। उसके बाद जितने भी भारत के classical dance form हैं उनमें सबसे ज़्यादा ओल्डेस्ट, सबसे ज़्यादा ओल्डेस्ट जो है, सबसे ज़्यादा पुरानी, पुराना जो क्लासिकल डांस है वो भरतनाट्यम ही है। इसका जो ओरिजिन माना जाता है, भरतनाट्यम का ओरिजिन माना जाता है सादिर से। किससे माना जाता है? सादिर से। सादिर क्या है भाई? Sadir the solo dance performance of the temple dancer. मंदिर में डांस करने वाले जो लोग होते हैं, जो नर्तक होते हैं, उनके द्वारा जो सोलो डांस प्रस्तुत किया जाता है उसे कहते हैं सादिर। तो वहीं से इसका, किसका, भरतनाट्यम का ओरिजिन जो होता है सादिर से ही होता है। और क्योंकि मंदिरों के अंदर सोलो डांस किया जाता है टेम्पल डांसर के द्वारा, उन टेम्पल डांसर को हम देवदासीज भी कहते हैं। क्या कहते हैं? देवदासीज, देवदासीज। और इस देवदासी शब्द के कारण ही भरतनाट्यम को दासी अट्टम के नाम से भी जाना जाता है, दासी अट्टम के नाम से भी जाना जाता है। अब ये दो इंपॉर्टेंट बातें हैं। इसका रिवाइवल किसने किया? क्योंकि ये डांस की बहुत पुरानी फॉर्म है तो इसको रिवाइव किया वर्तमान में किसने रिवाइव किया, तो याद रखेंगे आप बी कृष्णा अय्यर, बी कृष्णा अय्यर। और ग्लोबली किसने रिकॉग्नाइज कराया इसको? अगर हम विश्व की बात करें, विश्व की पृष्ठभूमि पर किसने इसको रिकॉग्नाइज कराया, तो उनका नाम है रुक्मणी देवी अरुंदली।
रुक्मणी देवी अरुंदली। सीधा सीधा क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा भरतनाट्यम से संबंधित है? इन दोनों में से एक नाम आपको लिखा मिलेगा, बी कृष्ण अय्यर जिन्होंने इस डांस को रिवाइव किया, और रुक्मणी देवी अरुंदली जो जो है इसको रिकॉग्नाइजेशन दिलाई है ग्लोबल लेवल पे, ग्लोबल लेवल पे, विश्व के पटल पे इसको रिकॉग्नाइज कराया भरतनाट्यम को। तो भरतनाट्यम के बारे में हमें इतना ही जानना है। अगला जो हमारा डांस है उस डांस फॉर्म का नाम है कुचिपुड़ी। देखिए यहाँ पे ये महिला जो है कुचिपुड़ी डांस को प्रस्तुत कर रही हैं। कुचिपुड़ी कहाँ का डांस है मैं आपको बता चुका हूँ, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का डांस है। और आंध्र प्रदेश में भी इसका जो ओरिजिन होता है वो कुचिलापुरम से होता है। कुचिलापुरम आंध्र प्रदेश का एक गाँव है, आंध्र प्रदेश का एक गाँव है कुचिलापुरम, वहाँ से इस डांस फॉर्म का ओरिजिन होता है। इस डांस की सेंट्रल थीम क्या होती है, मतलब जैसे मैंने आपको बताया सारे क्लासिकल डांस जो होते हैं उनकी कोई ना कोई थीम होती है। तो इस क्ला-, इसकी क्लासिकल थीम जो है वो है भगवत पुराण। भगवत पुराण के अंदर जो कहानियाँ हैं वो इस डांस के द्वारा प्रस्तुत की जाती हैं। इंपॉर्टेंट बात है, एमसीक्यू में पूछी जाती है कि कच्चीपुड़ी डांस जो है, कच्चीपुड़ी डांस की सेंट्रल थीम क्या है, तो कच्चीपुड़ी डांस की सेंट्रल थीम है भगवत पुराण के, के अंदर जो स्टोरियाँ हैं। और इसको रिवाइव किसने किया, जैसे हमने आपको, आपको भी बताया कि जो भरतनाट्यम था उसको रिवाइव करने का काम किया था बी कृष्णा अय्यर ने। उसी तरह से बीसवीं सेंचुरी में कच्चीपुड़ी को रिवाइव किया है बाला सरस्वती, बाला सरस्वती और रागिनी देवी ने। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, फिर याद रखिएगा, डांस फॉर्म का नाम दिया जाता है और सामने उनसे संबंधित व्यक्ति का नाम देके पूछा जाता है। तो अगर आपको बी कृष्णा अय्यर दिया जाता है या रुक्मणी देवी अरुंधति दिया जाता है, अरुंधति, तो ये आपको भरतनाट्यम के साथ मैच करने हैं। आपको मिलता है बाला सरस्वती या फिर रागिनी देवी, तो आपको ये कुचिपुड़ी के साथ मैच करने हैं। इस डांस की एक खास बात ये, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, पैरों का बहुत ही डिफ़िकल्ट मूवमेंट इस डांस के अंदर होता है। यानी कुचिपुड़ी के डांस करने वाले जो परफॉर्मेंस होती है उसमें पैरों का बहुत ही डिफ़िकल्ट मूवमेंट किया जाता है। Involves the difficult movement of the foot, difficult foot movement. इसके फेमस प्रोपिनेंट्स जो हैं वो कौन-कौन हैं, इस डांस को प्रस्तुत करने वाले फेमस जो हैं डांसर, उनका नाम है राधा रेड्डी और राजा रेड्डी। ये भी दोनों नाम आपको याद रखने हैं। तो कुचिपुड़ी से संबंधित चार नाम आपको यहाँ याद रखने हैं, बाला सरस्वती, रागिनी देवी जिन्होंने इसको रिवाइव किया है, और जो इसके प्रोपिनेंट्स हैं वो है राधा रेड्डी और राजा रेड्डी। ये हमने बात कर ली है कुचिपुड़ी के बारे में। देखिए ये जो डांस फॉर्म आपको दिखाई दे रही है ये है केरला की बहुत ही फेमस कथकली। क्या है ये? कथकली। केरला में होती है कथकली। बहुत ही विशिष्ट वेशभूषा के साथ इस डांस को प्रस्तुत किया जाता है, इसी कारण इसको बालाड ऑफ द ईस्ट भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बालाड ऑफ द ईस्ट पूछा जाता है। बालाड ऑफ द ईस्ट किस डांस फॉर्म को कहा जाता है, इंडिया, किस Indian classical dance को बालाड ऑफ द ईस्ट कहा जाता है? तो आपका आंसर होगा कथकली को। कहाँ पे कथकली कहाँ का क्लासिकल डांस है? तो केरला का क्लासिकल डांस है। कथकली में क्या नरेट किया जाता है? जैसे मैंने आपको बताया था कि किसी भी डांस में कितने भी Indian classical dance हैं उनमें नरेटिंग स्टोरी होती है, कोई ना कोई थीम होती है।
वो भी हिंदू हिंदू धर्म से रिलेटेड। तो कथकली में क्या है, रामायणा और महाभारत की स्टोरियों को नरेट किया जाता है। रामायण और महाभारत की स्टोरियों को कथकली के द्वारा नरेट किया जाता है। कथकली भी दो शब्दों से मिलकर बना है, कथक प्लस कली। किन शब्दों से मिलकर बना है? कथक प्लस कली। कली का कथक का मत, कथा प्लस कली, कथा का मतलब होता है स्टोरी और कली का मतलब होता है ड्रामा, यानी इस डांस में स्टोरी के साथ ड्रामा होता है। यानी कि इस डांस फॉर्म में एक स्टोरी होगी प्लस ड्रामा होगा और उसके साथ साथ डांस भी होगा, और इन तीनों चीज़ों को अलग कर पाना बहुत ही मुश्किल होता है। स्टोरी, ड्रामा और डांस तीनों चीज़ें एक साथ चलती हैं और इन तीनों चीज़ों को अलग करना बहुत मुश्किल होता है। आपको समझ में नहीं आएगा कि डांस, डांस जो है वो कौन सा वाला है, स्टोरी किस तरह से कौन से मूवमेंट से प्रस्तुत करी जा रही है और डांस कौन से मूवमेंट से प्रस्तुत किया जा रहा है। दोनों एक दूसरे में समाये हुए रहते हैं, ऐसा आप समझ सकते हैं। अच्छा, इसको रिवाइव करने का काम किसने किया? जैसे मैं हर एक का रिवाइवर आपको बता रहा हूँ, तो वी एन मेनन एक फेमस, फेमस मलयाली पोएट हैं, केरला के बहुत ही फेमस कवि हुए हैं V N Menon. V N Menon ने जो है कथकली को रिवाइव करने का काम किया है। किसने किया है? V N Menon. तो वी एन मेनन का नाम जहाँ भी आपको दिखाई दे आप सीधा उसको मैच करेंगे कथकली के साथ। इसके अंदर क्या होता है, बहुत जैसे मैंने आपको बताया डांस प्लस ड्रामा दोनों का इन्वॉल्वमेंट होता है और दोनों को आप सेपरेट नहीं कर पाते, क्लियरली सेपरेट करना मुश्किल है। अच्छा, इसमें जो डांस करने की नर्तक की जो वेशभूषा आप देख रहे हैं, यहाँ पे येलो कलर आपको दिखाई दे रहा है, येलो कलर की वेशभूषा बनाई हुई है। तो हर एक कलर का कुछ ना कुछ मीनिंग है, हर एक कलर का कुछ ना कुछ सिग्निफिकेंस होता है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है, इसलिए मैंने इसको यहाँ सम्मिलित किया है। किस कलर का क्या सिग्निफिकेंस होता है ये आप बात याद रखिएगा। ग्रीन कलर का मतलब होता है नोबेलिटी, रेड कलर का मतलब होता है रॉयल्टी, ब्लैक कलर का मतलब होता है इविल, येलो कलर का मतलब होता है सेंट एंड वुमेन। इसका मतलब है वेशभूषा से कि जो नर्तक है, जो कथकली प्रस्तुत करने वाला कलाकार है, उसके द्वारा पहनी गई ड्रेस का कलर क्या है। अगर ग्रीन कलर पहना है तो नोबेलिटी को बता रहा है, रेड पहना है तो रॉयल्टी, ब्लैक पहना है तो इविल यानी राक्षस, येलो है तो साधु और महिला के बारे में बताता है। और अगर जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं रेड, ये जो फेस है ये ग्रीन कलर का पेंट किया हुआ है, अगर यही फेस जो है रेड कलर का पेंट कर लेता है परफॉर्मर तो उसका मतलब होता है इविल यानी बुरी आत्मा, राक्षस। रेड पेंटेड फेस का मतलब होता है पूरा complete red painted, complete red painted face मतलब बुरी आत्मा, इविल, राक्षस। ये सीधे सीधे मैच द फॉलोइंग में क्वेश्चन आते हैं, इसलिए मैंने इनको यहाँ पे सम्मिलित किया हुआ है। मोस्टली रिप्रेजेंट जो किया जाता है, ये इसमें क्या रिप्रेजेंट किया जाता है? Eternal conflict between good and evils, यानी कि अच्छे लोगों और बुरे लोगों, यानी अच्छाई और बुराई, अच्छाई और बुराई के बीच में जो संघर्ष होता आता होता आया है उसी को इस dance form में मेनली सम्मिलित किया जाता है। रामायण और महाभारत में आप क्या देखते हैं, अच्छाई और बुराई की लड़ाई है, अच्छाई और बुराई के बीच में लड़ाई है, उसी की डांस फॉर्म को इसमें सम्मिलित किया जाता है। तो मेनली ये कॉन्फ्लिक्ट दिखाता है गुड एंड इविल्स के बीच में। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो डांस फॉर्म है वो ओपन एयर थिएटर में प्रस्तुत की जाती है, यानी एक ऐसा थिएटर जिसके ऊपर छत नहीं होगी, बैठने की जगह होगी, आप सीढ़ी समझ सकते हैं, यहाँ पे डांस परफॉर्मेंस की जा रही है, लेकिन उसके ऊपर छत नहीं होगी। ओपन एयर थिएटर में इस डांस को प्रस्तुत किया जाता है। किसको? कथकली को। तो कथकली से आपको क्या चीज़ याद रखनी है? बालाड ऑफ the east इसको बोलते हैं। केरला का, केरला की ये डांस फॉर्म है। रामायण और महाभारत की स्टोरियों को नरेट किया जाता है। वी एन मेनन ने इसको रिवाइव करने का काम किया है। इसके अंदर डांस और ड्रामा दोनों को ही मूवमेंट के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है और दोनों को क्लियरली सेपरेट नहीं किया जा सकता। और ये जो है ओपन एयर थिएटर, थिएटर में ही परफॉर्मेंस इसकी की जाती है। अगली डांस फॉर्म के बारे में हम बात करते हैं। देखिए यह है कथक, कथक है जो महिला रिप्रेजेंट कर रही हैं, ये कथक का डांस फॉर्म है। कथक यानी उत्तरी भारत का dance form, basically Uttar Pradesh का डांस फॉर्म है कथक, कथक। और characterise by the, characterise by the, characterise by the use of indicated footwork, यानी बेसिकली इसमें पैरों के मूवमेंट का बहुत, पैरों का बहुत अधिक मूवमेंट होता है। बेसिकली इसको पैरों के मूवमेंट के द्वारा ही कुछ ना कुछ इंडिकेट करने की कोशिश की जाती है। जैसा कि हमने पैरों का मूवमेंट पिछले भी एक डांस में देखा था कच्चीपुड़ी में, और कथक में भी पैरों का काफ़ी इन्वॉल्वमेंट होता है। तो रिवाइव करने का काम किसने किया, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो लेडी लीला सोके ने, लेडी लीला सोके ने इसको रिवाइव करने का काम किया है। लेडी लीला सोके ने इसको रिवाइव करने का काम किया है। यानी लेडी लीला सोके आपको कहीं भी दिखा मिले तो आप सीधा कथक के साथ उसको मैच कर देंगे। अगला डांस फॉर्म है हमारा मोहिनी अट्टम। यहाँ पे देखिए महिला जो है मोहिनी अट्टम प्रस्तुत कर रही हैं। मोहिनी अट्टम अगेन केरला की डांस फॉर्म है। यह ये भी दो शब्दों से मिलकर बना है, मोहिनी प्लस अट्टम। मोहिनी का मतलब होता है ब्यूटीफुल वुमेन और अट्टम का मतलब होता है डांस। तो मोहिनी अट्टम का मतलब हो गया ब्यूटीफुल वुमेन के द्वारा प्रस्तुत किया जाने वाला डांस। इसका मतलब हो गया कि ये सोलो डांस परफॉर्मेंस होगी वुमेन के द्वारा। मतलब मोहिनी अट्टम जो होता है वो किसी लेडीज़ के द्वारा, वुमेन के द्वारा सोलो डांस परफॉर्मेंस होती है। वो अकेली इस डांस को परफॉर्म करती है और इसमें जो फुटवर्क होता है वो काफ़ी जेंटल होता है। फुटवर्क जो होता है वो काफ़ी जेंटल होता है, यानी पैरों को धीमे धीमे ज़मीन पर रखा जाता है। जेंटल फुटवर्क है, ये याद रखना, ये सारे एमसीक्यू में पूछे जाते हैं। और इसको भी रिवाइव करने का काम किसने किया है? वी एन मेनन ने किया है। अभी जो हमने पिछला डांस फॉर्म देखा कौन सा, ये देखिए यहाँ पे भी लिखा हुआ है वी एन मेनन। कौन सा डांस फॉर्म है? कथकली। कथकली को रिवाइव, केरला का डांस रिवाइव किसने किया? वी एन मेनन ने। अगेन मोहिनी अट्टम केरला का डांस और रिवाइव किसने किया? वी एन मेनन ने। रिवाइव किसने किया? वी एन मेनन ने। तो ये छोटी छोटी बातें आपको याद रखनी है। उड़ीसी जैसे आपको नाम से पता चल रहा है, उड़ीसा का डांस फॉर्म है।
और इस उड़ीसा के डांस फॉर्म में देखिए ये जो पोस्चर है, इस पोस्चर को बोलते हैं त्रिभंगा पोस्चर। क्या बोलते हैं? त्रिभंगा पोस्चर। जो लेडीज़ ने पोस्चर बनाया हुआ है ये त्रिभंगा पोस्चर है और ये जो डांस है इसका नाम है उड़ीसी। उड़ीसा का ये डांस है, इसमें त्रिभंगा पोस्चर बनाया जाता है। और इसके जो सबसे अर्लीस्ट एग्जाम्पल मिलते हैं उड़ीसी डांस के, वो कहाँ से मिलते हैं? तो वो मिलते हैं उदयगिरी और खंडगिरी की गुफाओं के अंदर से सबसे पुराने जो इसके एग्जाम्पल हैं वो इस उड़ीसी डांस के देखने को मिलते हैं। इंटरनेशनल फेमस किसके अंडर इसने पाई है? तो आप यहाँ पे दो नाम याद रखेंगे, चार्लिस फबरी और इंद्रानी रहमान। दोनों ही नाम आपको याद रखेंगे। इन्होंने इस डांस को, उड़ीसी डांस को इंटरनेशनल फेम, इंटरनेशनल प्रसिद्धि दिलाने की कोशिश करी है। दोनों नाम इंपॉर्टेंट हैं, दोनों नाम आप याद रखेंगे। चार्लिस, आजकल ये नामों वाले क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, सीधा सीधा क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा कि भाई कौन सा डांस कहाँ होता है, पूछा जाता है इस किस डांस, classical dance form से किसका नाम संबंधित है। तो आपको चार्लिस फबरी और इंद्रानी रहमान दोनों डांस करने वाले डांस से संबंधित नाम मिले तो आप सीधा उसको उड़ीसी के साथ, उड़ीसा के डांस उड़ीसी के साथ मैच कर दीजिएगा। अगला डांस फॉर्म है देखिए मणिपुरी। हमारा एक नॉर्थ ईस्ट राज्य मणिपुर, और मणिपुर में होता है मणिपुरी डांस, classical dance. और इसका जो मेन थीम होती है वो होती है भक्ति। ये भक्ति को प्रस्तुत करने वाला डांस है, डिवोशन को प्रस्तुत करता है, डिवोशन को दर्शाता है। इसके अंदर क्या होता है, जो डांसर्स होते हैं वो फेस को कवर करके रखते हैं थिन वेल्स यानी पतले कपड़े का घूंघट। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मणिपुरी डांस है और इस मणिपुरी डांस में जो डांसर्स हैं उन्होंने पतले कपड़े का घूंघट किया हुआ है। तो ये पतले कमरे का, पतले कपड़े का घूंघट किस में होता है? मणिपुरी डांस में होता है। बेसिकली इसकी थीम होती है रासलीला। इस डांस की थीम जो है वो रासलीला, और रासलीला का मतलब आपको पता होगा राधा कृष्ण की लव स्टोरी। देखिए यहाँ पे ये आप कृष्ण और राधा को देख सकते हैं। तो राधा कृष्ण की लव स्टोरी बेसिकली इस मणिपुरी डांस की थीम होती है। किसकी थीम होती है? मणिपुरी डांस की थीम होती है रासलीला। और देखिए यहाँ पे एक बहुत ही फेमस नाम आ रहा है रविंद्रनाथ टैगोर। तो रविंद्रनाथ टैगोर ने इस डांस फॉर्म को रिवाइव करने का काम किया। कैसे किया? क्योंकि उन्होंने इस डांस फॉर्म को अपने शांति निकेतन के अंदर इंट्रोड्यूस किया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है ये, Rabindranath Tagore. Rabindranath Tagore revive it as he introduce in Shanti Niketan. Shanti Niketan में इस डांस फॉर्म को इंट्रोड्यूस किया और इसको रिवाइव करने का काम किया। किसने? मणिपुरी डांस को रिवाइव करने का काम किसने किया बच्चों? तो इसको किया रिवाइव करने का काम रविंद्रनाथ टैगोर ने। रविंद्रनाथ टैगोर ने, नाम याद रखिएगा, बार बार मैं आपको बता रहा हूँ, रविंद्रनाथ टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर। अगली डांस फॉर्म है हमारी सतरैया। सतरैया जैसा मैंने आपको बताया था आसाम की डांस फॉर्म है सतरैया, ठीक है। आसाम में ये डांस फॉर्म है, classical dance form आसाम की है। इसके बारे में आपको इतना याद रखना है कि ये भक्ति मूवमेंट से इंस्पायर्ड डांस, डांस फॉर्म है, भक्ति मूवमेंट से। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं सतरैया डांस करती हुई लेडीज़ को।
भक्ति मूवमेंट जो हुआ हिंदुस्तान में, उससे इसको इंस्पायर है ये डांस फॉर्म। और एक वैष्णव संत थे शंकर देव, उन्होंने इस डांस फॉर्म को इंट्रोड्यूस किया था। दो ही बात, तीन ही बातें यहाँ पे आपको याद रखनी है। सतरैया असम का classical dance है, शंकर देव जो वैष्णव संत थे, वैष्णव मत के संत थे, उन्होंने इसको इंट्रोड्यूस किया इस डांस फॉर्म को। और ये बेसिकली भक्ति मूवमेंट से इंस्पायर डांस डांस फॉर्म है, नाम है जिसका सतरैया। अब देखिए नोवा डांस फॉर्म जिसके बारे में हमने बात करी थी, जो फोक डांस भी है और classical dance भी है, नाम है छऊ। बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, सीधा सीधा राज्य का नाम पूछा जाता है। ये फोक डांस शुरू हो गए हैं अभी, और ये क्लासिकल, ये तो classical dance भी है छऊ। तो छऊ कहाँ का डांस है? झारखंड याद रखना है आपको, उड़ीसा याद रखना है और वेस्ट बंगाल याद रखना है। तीनों स्टेट के, स्टेट के अंदर ये वाला डांस जो है किया जाता है classical dance, झारखंड, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल। बेसिकली मुख्य रूप से वेस्ट बंगाल और झारखंड के अंदर है। ये जो यहाँ पे देखिए आप सक, कर सकते हैं कि जो ये कलाकार हैं वो छऊ डांस को प्रस्तुत कर रहे हैं, छऊ डांस को प्रस्तुत कर रहे हैं। अब हम फोक डांस की बात कर रहे हैं। यहाँ पे फोक डांस क्या होते हैं? फोक डांस उनको बोलते हैं जो किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी के द्वारा किसी पर्टिकुलर रीजन में किए जाते हैं, उनको हम फोक डांस कह सकते हैं। फोक डांस कहते हैं जो पर्टिकुलर रीजन में पर्टिकुलर लोगों के द्वारा किए जा सकते हैं। जैसे कि गुजरात, गुजरात का फोक डांस है। गुजरात का फोक डांस क्या है? गुजरात का फोक डांस है गरबा। गरबा देखिए, ये गरबा आपको पता होगा, गरबा कहाँ का फोक डांस है? तो गरबा जो है ये गुजरात का फोक डांस है, सीधा नाम आपको रखना है। और घूमर, ये घूमर डांस कर रही हैं लेडीज़, और घूमर जो है ये कहाँ का गोल गोल घूम के डांस किया जाता है। और घूमर कहाँ का डांस है? तो घूमर भाई राजस्थान का डांस है, फोक डांस की बात कर रहे हैं हम। इसी तरह से एक है कलाबेलिया। कलाबेलिया देखिए ये कलाबेलिया डांस हो रहा है। कलाबेलिया डांस कहाँ का? अगेन राजस्थान का डांस है। आपको फोक डांस का नाम और स्टेट का नाम याद रखना है। अभी हम classical dance की बात नहीं कर रहे हैं, हम फोक डांस की बात कर रहे हैं। बहुत सारे फोक डांस के नाम मैं आपको बताऊंगा, मेन मेन की फ़ोटो लगाई है ताकि आप उसको भूलें ना। कलाबेलिया कहाँ का डांस है? राजस्थान का फोक डांस है। दूसरा है थंगा मरेल, कई बार एग्जाम में पूछा गया थंगा मरेल। देखिए इस फोटो में जो लेडीज डांस कर रही हैं ये थंगा मरेल की डांस फॉर्म है। और ये कहाँ का फोक डांस है थंगा मरेल? तो थंगा मरेल जो है ये गोवा की डांस क्लास फोक डांस है। याद रखना है आपको, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया थंगा मरेल गोवा, कलाबेलिया राजस्थान। रासलीला, अगेन रासलीला कृष्ण और राधा की जो लव स्टोरी है उसको रासलीला के तहत प्रस्तुत कर रहे हैं ये कलाकार। देखिए यहाँ पे आपको श्री कृष्ण और राधा जी दिखाई देंगी और ये उत्तर प्रदेश का फोक डांस है। रासलीला कहाँ का फोक डांस है? classical dance मैंने आपको उत्तर प्रदेश का बताया था, कथक और रासलीला ये है फोक डांस। कहाँ का फोक डांस है ये? उत्तर प्रदेश का फोक डांस है। यहाँ पे देखिए ये कलाकार प्रस्तुत कर रहे हैं जवारा डांस, और जवारा डांस जो है ये कहाँ का डांस है? तो ये मध्य प्रदेश का डांस है। मध्य प्रदेश से आपको याद रखना है जवारा, उत्तर प्रदेश से याद रखना है आपको रासलीला, और दोनों ही ये फोक डांस फॉर्म है। classical dance की बात मैं अब नहीं कर रहा हूँ। चलिए फोक डांस को और हम थोड़ा सा और डीप में जाने की कोशिश करेंगे। फोक डांस ऑफ इंडिया, सीधा मैच द फॉलोइंग में क्वेश्चन आता है।
फोक डांस होता क्या है? Confined to a certain set of people और एट ए पर्टिकुलर लोकेलिटी। किसी विशेष जाति के या विशेष प्रकार के लोगों के द्वारा किसी विशेष लोकेलिटी में किया जाने वाला डांस फोक डांस कहलाता है। तो आप इसकी परिभाषा मान सकते हैं। अब सीधा सीधा आपको याद रखना है, छाऊ मैंने आपको बताया झारखंड, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल, ठीक है। गरबा, गरबा मैंने आपको बताया था गुजरात, और गुजरात में एक और होता है डांडिया रास, तो डांडिया रास और गरबा आपको गुजरात के साथ याद रखना है। घूमर, घूमर और कलाबेलिया, घूमर और कलाबेलिया दोनों ही जो हैं वो राजस्थान के फोक डांस हैं। घूमर और कलाबेलिया ये आपको रटना ही है, कोई उपाय नहीं है। उसके बाद है चरबा और चरण। मैं प्रोनाउंस हो सकता है थोड़ा गलत कर रहा हूँ क्योंकि इन चीज़ों का प्रोनाउंसिएशन क्षेत्रीय भाषा में होगा। चरबा और चरण ये दोनों ही हिमाचल प्रदेश के फोक डांस हैं, चरबा और चरण। उसके बाद है हमारा भंगड़ा और गिद्दा। देखिए जो लेडीज़ करती हैं उसे गिद्दा बोलते हैं, जो जेंट्स करते हैं उसे भंगड़ा बोलते हैं। तो भंगड़ा और गिद्दा दोनों ही पंजाब के फोक डांस हैं। थंगा मरेल मैंने आपको बताया गोवा, रासलीला मैंने आपको बता दिया है उत्तर प्रदेश। इसके अलावा उत्तर प्रदेश में डांडिया भी होता है, डांडिया नहीं, डांडिया तो गुजरात में होता है, उत्तर प्रदेश में होता है डांडरा, ढांडरा। गुजरात में होता है डांडिया रास और उत्तर प्रदेश में होता है ढांडरा, ये ढांडरा उत्तर प्रदेश में होता है ढांडरा। जावरा मैंने आपको बताया मध्य प्रदेश का फोक डांस है। मैकी, मैकी अगेन राजस्थान और मध्य प्रदेश के क्षेत्र में होता है। मैकी, मैकी, मैकी नहीं है ये मटकी है, सॉरी फॉर प्रोनाउंसिएशन, ये है मटकी। मटकी कहाँ का डांस है? तो मटकी राजस्थान और मध्य प्रदेश का जो बॉर्डर वाला क्षेत्र है वहाँ पर बेसिकली ये फोक डांस होता है मटकी। इसमें सर के ऊपर मटकियाँ रख के डांस किया जाता है। तो कभी-कभी मध्य प्रदेश भी दे देता है इसके साथ, तो आपको राजस्थान ना मिले तो घबराइएगा मत, मध्य प्रदेश पे टिक कर दीजिएगा। उसके बाद है गौर मारिया और रोत नाच, राउत नाच। गौर मारिया और राउत नाच ये दोनों ही जो है वो छत्तीसगढ़ के फोक डांस हैं। तीन चार बार ये पेज, तीन चार बार ये चीज़ें आपको पेज पे लिखनी है, याद हो जाएंगी, ऐसी कोई समस्या वाली बात नहीं है, लेकिन आपको ये पेज पर लिखना ही पड़ेगा और दूसरा कोई उपाय है नहीं। तीन चार बार आप देखेंगे, देखिए ये क्या हो गया मेरे इस स्लाइड के साथ, कोई नहीं, इसको हम बड़ा कर लेते हैं, जस्ट वेट। तो हम बात कर रहे थे किसकी, हम बात कर रहे थे गौर मारिया और राउत नाच के बारे में, और ये दोनों जो ही हैं ये दोनों छत्तीसगढ़ की डांस फॉर्म है। अलाप, अलाप और गंभीरा, अलाप, अलाप, अलाप है कि अलकाप है? ये अलकाप है, प्रोनाउंसिएशन थोड़ा सा मुश्किल है, ये है अलकाप, अलकाप और गंभीरा, अलकाप और गंभीरा दोनों का ही मतलब होता है रोने से मतलब लग रहा है मुझे तो ऐसा लग रहा है दोनों में रोने की बातें करी जा रही हैं। तो अलकाप और गंभीरा जो है ये झारखंड और वेस्ट बंगाल के फोक डांस है। कहाँ के? झारखंड और वेस्ट बंगाल के। अगला डांस है बिरहा, बिरहा बिहार, सीधा मिला दीजिएगा, स्पेलिंग एक जैसी लग रही है। बिरहा जो है वो बिहार का फोक डांस है। पैका, पैका जो है वो उड़ीसा का फोक डांस है, पैका जो है वो उड़ीसा का फोक डांस है।
अभी देखिए हमने देखा था यहाँ पे घूमर, घूमर देखा था राजस्थान का, और दूसरा होता है झूमर। एक होता है घूमर, एक होता है झूमर। घूमर जो है वो राजस्थान का है और झूमर जो है वो हरियाणा का है। बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना। घूमर जो है वो राजस्थान का है, झूमर जो है वो हरियाणा का है। और लूर होता है लूर, झूमर और लूर दोनों जो हैं हरियाणा के फोक डांस हैं। जाट, जाटिन और विदिशा और उसके साथ में बिरहा, तीनों को मिला लीजिए आप। बिरहा, जाट, जाटिन और विदिशा, ये तीनों जो हैं बिहार के फोक डांस हैं। कौन कौन से मैंने आपको बताया? बिरहा, जाट, जाटिन और विदिशा, ये तीनों जो हैं बिहार के फोक डांस हैं। बिहू आपको पता ही होगा, आसाम का फोक डांस है, बहुत फेमस है, बहुत बार एग्जाम में आता है कि बिहू जो है कहाँ का फोक डांस है, तो आसाम का फोक डांस है। मणिपुर का जैसे मणिपुरी क्लासिकल डांस था, तो मणिपुर का फेमस फोक डांस है थांगला। थांगला को देख के आप बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना, कहीं हिमाचल प्रदेश या लेह लद्दाख में मत पहुंच जाना। थांगला जो है ये गलती होती है, हम इसको हिमाचल प्रदेश या लेह लद्दाख से मैच कर।